हेलो डियर फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का NOWLEDGE...TOP चैनल में। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे bsf ro rm की कंप्लीट स्ट्रेटजी। आपको फिजिक्स कैसे तैयारी करनी है, मैथ कैसे तैयार करना है, केमिस्ट्री कैसे तैयार करना है, कौन सी बुक से पढ़ना है, और यहाँ पे आपको जो है, अ, जी के, जी एस और इंग्लिश कैसे पढ़ना है। देखिए दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं फिजिक्स की, क्योंकि फिजिक्स मोस्ट इम्पॉर्टेंट यहाँ पे आपका रोल अदा करने वाला है दोस्तों। और फिजिक्स की बात करें तो फिजिक्स में आपको जो चैप्टर्स मैंने वीडियो बना रखी है कि कौन-कौन से चैप्टर्स आपको पढ़ना है। देखिए दोस्तों, आपको हर चैप्टर टच करना है, क्योंकि हर चैप्टर से टच करने का मेरा बोलने का मकसद यही है दोस्तों कि कहीं से भी एग्जामिनर क्वेश्चन को बना सकता है, तो आपको हर चैप्टर को ज़रूर पढ़ना है। अब बुक की बात करूँ तो Indian air force X group की जो ल्यूसेंट की बुक होती है फ्रेंड्स, उसको आप देखिएगा 100% आपका सिलेक्शन, मैं गारंटी देता हूँ दोस्तों, आपका सिलेक्शन ज़रूर होगा। अगर आप जो इंडियन एयरफोर्स की एक्स ग्रुप की जो बुक होती है ल्यूसेंट की, वो अगर आप पढ़ेंगे तो आपका सिलेक्शन पक्का है दोस्तों, इतनी मैं गारंटी देता हूँ। अब दोस्तों मैथ की बात करें, मैथ के लिए दोस्तों आपको देखिए दोस्तों यहाँ पे मैथ में क्या होता है कि कभी टेंथ की लेवल कुछ टेंथ का पूछ देगा और कुछ ट्वेल्थ का पूछ देता है, तो इसमें आ, मतलब कैंडिडेट कंफ्यूजन में रहते हैं कि क्या पढ़ना है। फ्रेंड्स ज़्यादा फोकस आपको ट्वेल्थ की जो टेक्निकल मैथ होती है उसी पर करना है, क्योंकि उसका वहीं से ज़्यादा आने वाला है दोस्तों, तो आपको उस पर ज़रूर ध्यान देना है। मैथमेटिक्स की जो बुक की मैं बात करूं तो जो Indian air force x group की ल्यूसेंट की मैथ की बुक आती है, उसी लेवल के क्वेश्चन आने वाले हैं। मैं तो बोलता हूं दोस्तों उससे भी कम लेवल के क्वेश्चन आएंगे, आप जब पेपर दोगे तो देख लीजिएगा। ल्यूसेंट की बुक अगर आप खरीद लेते हो और उसे कम्प्लीटली सॉल्व कर लेते हो, 100% दोस्तों गारंटी है आपका सिलेक्शन इस बार बीएसएफ में हो जाएगा। और आपको ट्वेल्थ की करनी है, साथ में टेंथ के कुछ मेन मेन टॉपिक्स देख लेने हैं, जैसे एल, अ, जो सिक्स सेवन्थ एट में पढ़ते हैं ना दोस्तों, एलसीएम एचसीएफ, वो कुछ वो भी प-, पूछ सकता है। या कुछ दे-, देखिए दोस्तों जो बोट वाले होते हैं कि धारा में इतनी चाल चलती है तो इस तरीके चाल बराबर दूरी बटा समय, इस तरीके से कुछ क्वेश्चन वहाँ से भी पूछ सकता है एग्जामिनर, तो उसको भी देखना। अच्छा दोस्तों, मैंने आपको एक बात नहीं बताई है कि जो स्टैटिस्टिक्स है, स्टैटिस्टिक्स है उसको नहीं छोड़ना है फ्रेंड्स। वहाँ से हर पेपर में दोस्तों कोई भी आपने कॉम्पिटिटिव एग्जाम दिया होगा 100% पेपर क्वेश्चन पुटअप होते हैं, तो स्टैटिस्टिक्स को मैथ में नहीं छोड़ना है, भले वो आपकी ल्यूसेंट की बुक में नहीं है लेकिन आपको उसको भी कंप्लीट करके जाना है, ठीक है फ्रेंड्स। आगे बात करते हैं दोस्तों इंग्लिश की। इंग्लिश भी मैंने सिलेबस बता रखा है अपने, अ, जो है चैनल पर, लेकिन बुक की बात करूँ तो ल्यूसेंट की बुक आती है, उससे पढ़ेंगे 100% दोस्तों वहीं से आने वाला है, 100% आपका सिलेक्शन इस बार जो है बीएसएफ में होने वाला है। बाकी दोस्तों केमिस्ट्री, देखिए दोस्तों कैंडिडेट के सबसे ज़्यादा जो डाउट बन रहे हैं केमिस्ट्री को लेकर के, दोस्तों मैंने आपको पहले भी बताया है, अब भी बता रहा हूँ कि प्लीज़ आप लोग इलेवंथ और ट्वेल्थ की जो एनसीईआरटी बुक होती है उसको पढ़िएगा अच्छे से, मतलब मोटा-मोटा आप ऊपर ऊपर से देख के जाइएगा और मेन मेन चीज़ें जो टॉपिक्स होते हैं जैसे दोस्तों वहाँ से आप ज़रूर पढ़िएगा, आवर्त सारणी से ज़रूर क्वेश्चन अच्छे से पढ़ के जाइएगा, आवर्त सारणी को पूरा टच करके जाइएगा, क्योंकि वहाँ से दो चार क्वेश्चन आ ही जाते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से केमिस्ट्री में मैं तो यही कहूँगा कि आप इलेवेंथ और ट्वेल्थ की बुक अच्छे से पढ़ें तो आपका सिलेक्शन पक्का है। बाकी जी के जी एस दोस्तों करंट अफेयर आप देख सकते हैं, और बाकी जी के के लिए आप कोई भी बुक प्रेफर कर सकते हैं, जो वैसे ल्यूसेंट ही ठीक है, अगर आप ल्यूसेंट भी पढ़ेंगे तो ल्यूसेंट से आप पढ़ सकते हैं। लेकिन देखिए दोस्तों जो करंट अफेयर्स होते हैं वो तो कहीं से भी पूछ सकता है, तो करंट अफेयर का आप अखबार पढ़ें तो ज़्यादा बेटर होगा। ठीक है फ्रेंड्स, अगर आप अखबार पढ़ते हैं तो आपके लिए बेटर होगा। तो दोस्तों यही थी स्ट्रेटेजी, अगर आप इसको फॉलो कर लेते हैं। देखिए दोस्तों जब आप पेपर दे के आओगे और मेरी वीडियो पे कमेंट ज़रूर कीजिएगा कि मैंने सही बोला या गलत। देखिए दोस्तों आपको 100% चाहे वो फिजिक्स की ल्यूसेंट हो, मैथमेटिक्स हो, इंडियन एयरफोर्स की एक्स ग्रुप की हो, या केमिस्ट्री की इलेवन ट्वेल्थ की आप बुक अच्छे से पढ़िए, इंग्लिश की ल्यूसेंट अच्छे से पढ़ के जाइएगा, जी के जी एस के लिए थोड़ा बहुत अखबार पढ़िएगा, 100% आपका सिलेक्शन कोई नहीं रोक सकता है दोस्तों। क्योंकि जो करंट अफेयर होते हैं वो काफ़ी हद तक क्या करते हैं, जैसे आपने यूपीएससी कैंडिडेट्स को भी सुना होगा, वो भी दोस्तों अखबार ही पढ़ते हैं, वहाँ से आपका टच हो जाता है करंट अफेयर्स। तो दोस्तों ये थी आपकी कंप्लीट स्टडी। तो आशा करता हूँ वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। अगर कोई भी आपका डाउट है तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं इस वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए, खूब पढ़िए। जय हिंद, जय भारत।